प्रिय विद्यार्थियों, सुप्रभात। बेटे आज हम इलेवेंथ क्लास में कविता नंबर टू, जिसका नाम है मीरा के पद, इस कविता के बेटे क्वेश्चन आंसर करेंगे। यह इस कविता से रिलेटेड सेकंड वीडियो है। प्रीवियस वीडियो में हमने कविता को रीड किया था। कविता बिल्कुल छोटी सी थी तो इसमें क्वेश्चन भी चार ही हैं। अच्छे से उनको रीड करेंगे, अच्छे से उनको नोटबुक में राइट करेंगे। एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा है जो आपको ऑनलाइन क्लास में लिखवाया जाएगा। तो आप आज हम करेंगे बेटे इसके क्वेश्चन आंसर। ध्यान से देखिए, फ़र्स्ट क्वेश्चन है, मीरा कृष्ण की उपासना किस रूप में करती है? क्वेश्चन है, मीरा कृष्ण की उपासना। जैसे बेटे कविता में हमने पढ़ा कि जो मीरा है वह भगवान श्री कृष्ण जी की उपासना करती है, तो क्वेश्चन आता है कि वो किस रूप में इनकी उपासना करती है। आंसर देखिए बेटे, मीरा कृष्ण की उपासना यानी भगवान श्री कृष्ण जी की उपासना, उपासना होता है बेटे पूजा करना, कि हम किस, जैसे हम भगवान की पूजा करते तो हम तो भगवान को भगवान के रूप में ही पूजते हैं, लेकिन यह मीरा से संबंधित जो क्वेश्चन आया है कि मीरा श्री कृष्ण के किस रूप की, श्री कृष्ण को किस रूप में पूजती थी, तो मीरा कृष्ण की उपासना एक समर्पिता पत्नी के रूप में करती है। समर्पिता पत्नी होता बेटा जो मतलब सिर्फ़ अपने पति में ही ध्यान रखे, जो किसी और मतलब व्यक्ति में ध्यान न दे, वह होता है समर्पिता पत्नी। तो मीरा भगवान श्री कृष्ण जी की उपासना एक समर्पिता पत्नी के रूप में करती है। वह कहती है, कविता में हमने पढ़ा था कि कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई, कि मेरे तो भगवान श्री कृष्ण जी ही सब कुछ हैं, दूसरा दूसरे से मुझे कोई मतलब नहीं है। जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, और जिसके सिर पर मोर का मुकुट है वही मेरा पति है। तो मीरा ने कहा था कि मेरे तो भगवान श्री कृष्ण जी ही सब कुछ है, दूसरे से मुझे कोई लेना देना नहीं है, जिसके सिर पर मोर का मुकुट है वही मेरा पति है। नेक्स्ट देखिए बेटे, question number two. Question number two है कि मे, आ, लोग मीरा को बावरी क्यों कहते हैं? लोग मीरा को बावरी क्यों कहते हैं बेटे? ये हमने कविता में भी रीड किया था कि जैसे जो मीरा थी बेटे मंदिरों में जाती, मस्जिदों में, मंदिर में जाती, भगवान श्री कृष्ण जी की पूजा करती, भजन कीर्तन करती, तो लोग उसको क्या कहते थे बेटे? बावरी कहते थे। तो वही क्वेश्चन यहाँ आया है कि लोग मीरा को बावरी क्यों कहते हैं। आंसर देखिए बेटे, लोग मीरा का कृष्ण के प्रति, तो लोग मीरा को बावरी क्यों कहते हैं? क्योंकि बेटे लोग मीरा का श्री कृष्ण जी के प्रति भक्त अनन्य भक्ति भाव देखकर, अनन्य भक्ति भाव यानी कि उनके जैसी कोई भक्ति नहीं हुई थी, उस वक्त भी नहीं थी बेटे और आज भी नहीं है, तो उनके जैसा अनन्य भक्ति भाव देखकर उसे बावरी या आ, मतलब पगली या दीवानी कहते हैं। उसे दीवानी भी कहा था उन्होंने, पगली भी कहा था, बावली भी कहा था। यह मीरा की भक्ति का सम्मान है। लोग कहते ना कि ये तो बावली हो गई है, पगली हो गई है, दीवानी हो गई है भगवान श्री कृष्ण जी की भक्ति में, तो ये बेटे क्या था? ये मीरा की भक्ति का सम्मान था। मीरा ने भक्ति प्रकट करने के लिए राज परिवार छोड़ा। मीरा ने भगवान श्री कृष्ण जी के प्रति अपनी अनन्य भक्ति को दिखाने के लिए, प्रकट करने के लिए क्या किया बेटे? राज परिवार छोड़ा, क्योंकि कविता में मैंने आपको बताया था इनकी शादी एक राजघराने में हुई थी, लेकिन इन्होंने मतलब इनके पति की जल्दी ही मृत्यु हो गई थी। परिस्थितियाँ ऐसी हुई कि इनका ध्यान भगवान श्री कृष्ण जी में लगा और इस वजह से इनको राज परिवार भी छोड़ना पड़ा। छोड़ना पड़ा मतलब अपनी मर्ज़ी से ही छोड़ा था। कुल मर्यादा छोड़ी, जो परिवार की मर्यादा, क्योंकि राजघराने में उस वक्त बहुत सारी मर्यादाएँ होती थी बेटे। औरतों को बाहर नहीं जाने दिया जाता था, उनको पर्दे में रखा जाता था, पराये मर्द से बातें नहीं करनी अलाउड थी। तो मतलब ये सारी बातें भी उन्होंने मतलब इसके अपोजिट गई वो, जग की निंदा सही। जग की यानी समाज की निंदा को, बुराई को सहन किया और मंदिरों में भजन गाती फिर और ये मंदिरों में भजन गाती हुई फिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री, विष क्या प्याला राणा भेजा पीवत मीरा हासी, इसमें क्या व्यंग्य छिपा है? पंक्ति दे रखी है कविता की, विष का प्याला राणा भेजा पीवत मीरा हासी, इसमें क्या व्यंग्य है? ध्यान से देखिए, इस पंक्ति में अपने परिवारजनों पर व्यंग्य किया है मीरा ने इस पंक्ति में, क्योंकि बेटे इनको मतलब मारने की कोशिश की गई थी, इनके परिवार के लोग काफी परेशान हुए, इनकी कुछ एक ऐसी हैबिट्स भी थी, तो इनको मारने का प्रयास किया गया था जहर देकर। तो वही बात यहाँ पर है कि इस पंक्ति में इनके परिवारजनों पर व्यंग्य किया गया है कि वे उसकी भक्ति भावना में पाप का अनुभव करते हैं, कि वे जो भक्ति करती है भगवान श्री कृष्ण जी की, इससे क्या है, ये एक तरह से पाप है। उन्हें श्री कृष्ण जी की भक्ति में लज्जा आती है और ये सोचते हैं ना वे कि अगर हम भगवान श्री कृष्ण जी की भक्ति करेंगे तो वे क्या महसूस करते थे बेटे, वे लज्जा अनुभव करते थे। इसलिए राणा ने उन्हें जान से मारने के लिए विष का प्याला भेजा। तो इसलिए राणा इनके देवर थे, इन्होंने मीरा को मारने के लिए जहर भेजा था ताकि ये पिए और मर जाए, परंतु मीरा ने उसे भी स्वीकार कर लिया। मीरा ने उसे भी हंसकर पी लिया। वे प्याले को हँसते हँसते पी गई, लेकिन परम भक्ति से नहीं हटी, भगवान की भक्ति से पीछे नहीं हटी। उसी तरह मन लगाकर ये भगवान की भक्ति करती रही। तो विष का प्याला राणा ने भेजा था इनको मारने के लिए, जिसको मीरा ने बड़े हंसकर बड़ी खुशी से पी लिया था और जिसको पीकर मीरा बड़ी खुश हुई थी। लेकिन वह जहर का प्याला इन पर कोई भी अपना प्रभाव नहीं दिखा पाया था। और ये था बेटे सिर्फ भगवान जी जी की भक्ति के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मीरा जगत को देखकर क्यों रोती है? मतलब भक्तन भक्तों को देखकर हंसती है लेकिन जगत को देखकर रोती है, ऐसा पंक्ति ऐसी बेटे उसमें भी आई थी हमारी कविता में। तो यही क्वेश्चन है कि वे क्यों रोती हैं जगत को देखकर। मीरा जगत की लीला को व्यर्थ मानती है। संसार की जो लीला है, संसार की लीला क्या है? मनुष्य का जन्म होना, परिवार में लगे रहना, मोह माया में लगे रहना, धन को इकट्ठा करने में लगे रहना, ये सब क्या है? ये सब व्यर्थ है। वह सांसारिक सुख दुख को असार मानती है। उनका मानना था कि ये जो सांसारिक, ये संसार में रहकर जो हमें सुख मिलता है, दुख मिलता है, ये क्या है बेटे, इसका कोई सार नहीं है। ठीक है, ये लगातार ऐसे ही चलता रहता है, जैसे हम लगे हैं आगे हमारे बच्चे लगेंगे इसी इन्हीं कामों में। लेकिन जो मीरा थी उनका मानना था कि ये असार है, इसका कोई भी सार नहीं है।
फिर भी लोग उसमें लिप्त रहते हैं, फिर भी लोग क्या करते हैं? धन दौलत इकट्ठा करने में, मोह माया में लगे ही रहते हैं। यह देखकर मीरा रोती है, क्योंकि ये सारी एक्टिविटी कहाँ होती है बेटे? इस जगत में होती है, संसार में होती है। तो बेटे आज था ये हमारा कविता नंबर टू के बेटे अभ्यास के क्वेश्चन थे हमारे। नेक्स्ट जो हमारी वीडियो रहेगी वो इस चैप्टर के इंटरनल क्वेश्चन से रिलेटेड रहेगी। कुछ एक हम इसके इंटरनल क्वेश्चन भी करेंगे जो मोस्ट इंपोर्टेंट होंगे बेटे और जो हम हमें अपनी नोटबुक में भी राइट करने हैं। तो आज हमने जो ये वीडियो में जो क्वेश्चन हमने बेटे रीड किए हैं, ये आपको नोटबुक में राइट करने हैं। मीरा से जो रिलेटेड कविता है हमारी, इसमें हमारे फोर ही क्वेश्चन है जो हमें नोटबुक में राइट करने हैं।